Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे लेक्चर थर्टी number system में। अभी तक हमने number system में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारा पार्ट कवर कर लिया है, जैसे कि रिमाइंडर का कंसेप्ट था, डिविजिबिलिटी का कंसेप्ट था, उसके बाद हमने यूनिट्स डिजिट प्लेस निकालना सीखा, फिर जो हमने टू डिजिट लास्ट फाइंड करना सीखा। रिमाइंडर में भी हमने ऑलमोस्ट सारा कंसेप्ट, सारा थ्योरम्स, ऑलमोस्ट सारा टाइप ऑफ क्वेश्चंस भी कवर किया। तो अब हम कह सकते हैं कि number system के हम लोग लास्ट में आ चुके हैं। अब इस सीरीज़ को रैप अप करना है। पर आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, ये कंसेप्ट्स काफ़ी इजी हैं, लेकिन इनका क्वेश्चंस अगर आप देख के जाइएगा तो आपका जो है वहाँ पे बहुत ईजीली बनेगा। और इसका क्वेश्चंस जो है CSAT में भी बहुत आता है, जो कि आज टॉपिक है हमारा एलसीएम और एचसीएफ। तो पहले हम लोग एलसीएम पढ़ेंगे। एलसीएम हम, हमने पहले भी पढ़ लिया था, टाइम एंड वर्क में भी हमने पढ़ा था, उसके बाद number system के बीच में भी एक बार एलसीएम का जिक्र हुआ था थोड़ा सा। पर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि एलसीएम को from the point of view of question देखेंगे। ठीक है, एलसीएम से भी कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस आते हैं, जैसे टाइम एंड वर्क में आपने एलसीएम यूज़ किया तो वहाँ पर आपने LCM as a tool use किया, वहाँ पे दूसरा क्वेश्चन बनाने का में आपने एलसीएम को यूज़ किया। पर कभी-कभी आपका क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली एलसीएम के कंसेप्ट से आता है, तो उसको हम लोग आज देखेंगे। ठीक है, तो पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेंगे और उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस में जाएंगे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं कि एलसीएम का एक बेसिक कंसेप्ट देख लेते हैं कि क्या होता है। तो एलसीएम आपने काफ़ी बार पढ़ लिया है, फिर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं अच्छे से। देखिए, एलसीएम जो होता है that is lowest common multiple. ठीक है, आप तीनों ही वर्ड्स पे ध्यान दीजिए, ये तीनों का मतलब काफ़ी सिग्निफिकेंट है। ठीक है, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। सबसे पहले हम लोग देखते हैं मल्टीपल क्या होता है। आपने मल्टीपल पढ़ा होगा, जो आपने टेबल बचपन में पढ़ा है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो वैसे ही किसी भी नंबर का मल्टीपल्स हो सकता है। ठीक है, तो जैसे यहाँ पर तीन नंबर दिए हुए हैं सिक्सटीन, एटीन, ट्वेंटी फोर, तो हम लोग ऐसा करते हैं इनका मल्टीपल्स ले लेते हैं सबसे पहले। तो सिक्सटीन का बताइए मल्टीपल क्या होगा, sixteen, thirty two, forty eight, sixty four. आगे बताइए क्या होगा, आपका होगा एट्टी, एट्टी के बाद होगा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स के बाद होगा सेवन, आपका सेवन से तो वन वन टू हो जाएगा। उसके बाद आपका क्या होगा वन ट्वेंटी एट होगा, और उसके बाद आएगा आपका वन फोर्टी फोर। ठीक है, यहीं तक हम लोग लेते हैं। एटीन का लेते हैं, एटीन का आपका आता है एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, एटीन फोर ज़ा सेवेंटी टू, एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी। ठीक है, नाइन्टी के आगे क्या हो जाएगा one zero eight, one zero eight के आगे एटीन ऐड करते हैं तो आता है आपका वन ट्वेंटी सिक्स, और वन ट्वेंटी सिक्स में अगर हम लोग एटीन ऐड करते हैं तो हमारा आ जाता है वन फोर्टी फोर। ठीक है, वैसे ही हम लोग ट्वेंटी फोर का लेते हैं, ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर, दूसरा forty eight, seventy two, ninety six, उसके बाद हमारा है वन ट्वेंटी और उसके बाद है वन फोर्टी फोर। ठीक है, अब देखिए यहाँ तक ही मल्टीपल लेने का एक मकसद है। यहाँ पर देखिए कि sixteen, thirty two, forty eight, sixty four, eighty, ninety six, one one two, one two eight जो भी आगे जा रहा है। यहाँ पर भी देखिए eighteen, thirty six, fifty four, seventy two, ninety, one zero eight, उसके बाद यहाँ देखिए twenty four, forty eight, seventy two, ninety six, one twenty. ठीक है, तो यहाँ देखिए सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर में एक कॉमन मल्टीपल आ रहा है नाइन्टी सिक्स। ठीक है, लेकिन ये नाइन्टी सिक्स जो है आपके एटीन में नहीं आ रहा है। ठीक है, उसके पहले भी कोई ऐसा मल्टीपल नहीं है जो कि तीनों में आ रहा है। तो आप ध्यान से देख रहे हैं, तो हमारा जो फर्स्ट मल्टीपल, जो फर्स्ट जो हम लोग जिसको बोल सकते हैं हमारा जो पहला मल्टीपल आ रहा है वो आ रहा है वन फोर्टी फोर। मीन्स वन फोर्टी फोर जो है इनका पहला कॉमन मल्टीपल है। ठीक है, अब कॉमन मल्टीपल है और ये पहला है, तो कोई भी चीज़ जब पहला होता है तो वो क्या होता है, लोएस्ट होता है। ये तो आप जानते हैं, जो भी सबसे कम होता है, जो पहला नंबर होता है वो लोएस्ट ही कहलाता है। तो हमारा जो 144 हो गया, यहाँ पर हो गया लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। ठीक है, तो लोएस्ट कॉमन मल्टीपल हो गया, तो यही हम लोग को निकालना रहता है। तो ये तो हुआ कि आप मल्टीपल्स जो है लिखे और फिर उनका फाइंड किए, पर इस तरह से हम लोग जानते हैं कि रियल लाइफ में या एग्ज़ाम में नहीं निकालते हैं। वहाँ पर हम लोग को क्या करना है कि कोई भी एक मेथड फॉलो करना है। तो हम लोग बेसिक से एकदम चलते हैं। तो सबसे पहला हमारा जो होता है वो होता है prime factorisation method. Prime factorisation method भी हमने काफ़ी बार डील कर दिया है, फिर से यहाँ पर एक बार डील कर लेते हैं। जैसे 24 को अगर आप फैक्टराइज करते हैं प्राइम फैक्टर्स के पावर में तो क्या होगा बताइए, eight, eight into three twenty four होता है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं टू क्यूब इंटू थ्री। ये सब चीज़ में अब किसी को भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर दिक्कत हो रही है तो मीन्स आपका प्रिपरेशन अच्छा नहीं है, आप फिर से जाइए numbersystem के सारे लेक्चर्स को देखिए। ठीक है, थर्टी हम लोग लिख सकते हैं फाइव इंटू सिक्स, तो हम लोग इसको लिखते हैं two into three into five.
फोर्टी फाइव को हम लोग लिख सकते हैं नाइन, नाइन को हम लोग लिखेंगे थ्री स्क्वायर इंटू फाइव। किसी को भी यहाँ तक परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब देखिए एलसीएम का मतलब क्या होता है। एलसीएम वैसा नंबर है, अगर एलसीएम वैसा नंबर होता है जो कि, अब अब समझिए फैक्टर्स के टर्म में, पहले तो हमने निकाल लिया, देखे हम लोग पिछली बार की कैसे 144 जो है वो तीनों का मल्टीपल था, ठीक है। लेकिन यहाँ जब हम लोग प्राइम फैक्टराइज कर रहे हैं नंबर को, तो एलसीएम उस उस नंबर को कहेंगे जो कि जितना भी प्राइम नंबर्स है इसमें इन्वॉल्व, चाहे वो टू हो, थ्री हो, फाइव हो, सेवन हो, उसका हाईएस्ट पावर जो भी है अमंग जितना भी नंबर्स दिया हुआ है, जैसे ट्वेंटी फोर, थर्टी और फोर्टी फाइव के बीच में टू का हाईएस्ट पावर कितना है, क्यूब है, तो एलसीएम में टू क्यूब होगा। समझ रहे हैं, आपको सारा ही प्राइम नंबर का हाईएस्ट पावर लेना है। तो यहाँ पर टू का क्यूब हो गया, थ्री का क्या होगा बताइए, स्क्वायर होगा, और फाइव तो एक ही है तो फाइव ही रह जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा एलसीएम क्या आ जाएगा, eight into nine into five, तो फाइव एट ज़ा फोर्टी नाइन, थ्री सिक्सटी। तो यानी आपका जो एलसीएम हो गया ट्वेंटी फोर, थर्टी और फोर्टी फाइव का, दैट इज़ थ्री सिक्सटी, ठीक है। तो जब भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल रहे हैं तो आपको क्या रखना है कि आपको पहले प्राइम नंबर्स में फैक्टराइज कर देना है और सब में आपको देखना है कि प्राइम नंबर्स का जो हाईएस्ट पावर है उसको कंसिडर करना है, ठीक है। यहाँ तक अब किसी को भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब ये तो हमने देखा बेसिक से, अब हम लोग देखेंगे कि इसको प्रैक्टिकली हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। एक और यहाँ पे चीज़ देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर हमारा जो था पुराना वाला जो हमारा प्राइम नंबर था, यहाँ पर sixteen, sixteen, eighteen and twenty four, ठीक है। तो इनका एलसीएम कितना आया था बताइए, वन फोर्टी फोर आया था। तो इन सब नंबर का जब एलसीएम वन फोर्टी फोर आ रहा है, ठीक है, तो इनका जो लोएस्ट कॉमन मल्टीपल होगा वो वन फोर्टी फोर हो गया। इसके बाद इनका कौन सा ऐसा मल्टीपल होगा जो कॉमन होगा, कॉमन क्योंकि हम लोग को सिर्फ कॉमन मल्टीपल ही निकालना है। तो लोएस्ट तो ये हो गया आपका, तो नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट जो होगा वो इसी का मल्टीपल होगा। वन फोर्टी फोर इंटू टू कर देंगे तो टू एटी एट हो जाएगा, वन फोर्टी फोर इंटू थ्री करेंगे तो जो भी आएगा वही आपका कॉमन मल्टीपल्स होगा, सिक्सटीन, एटीन और टू फोर्टी ट्वेंटी फोर का, ठीक है। तो अगर आपको निकालना है कि कॉमन मल्टीपल्स और निकालिए तो आपको क्या करना है, सिर्फ एलसीएम का मल्टीपल्स ले लेना है, उसको टू से मल्टीप्लाई करिए, थ्री से मल्टीप्लाई करिए, फोर से मल्टीप्लाई करिए, फाइव से मल्टीप्लाई करिए एंड सो ऑन। वो जितने सारे नंबर्स होंगे वो कॉमन होंगे मल्टीपल, मीन्स वो सिक्सटीन, एटीन और ट्वेंटी फोर से डिविजिबल होंगे, ठीक है। हम लोग बढ़ते हैं आगे।
प्रैक्टिकल मेथड देखिए क्या होता है। प्रैक्टिकल मेथड मीन्स जो हम लोग एक्चुअली एग्जाम में अप्लाई करेंगे। अब अभी आपने देखा कि प्राइम फैक्टराइज किया हमने, फिर जो है उस तरह से किया। तो हमने वहाँ पे क्या कर रहे थे, वहाँ पे हम लोग देख रहे थे कि इंडिविजुअल प्राइम नंबर्स का हाईएस्ट पावर को कंसिडर कर रहे थे, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, उसको बिना फैक्टराइज किए ही कंसिडर कर लेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए 16, 18 एंड 24। अब आप लोग को सबको मल्टीप्लिकेशन आता है, तो 18 तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये नाइन टू सा एटीन है, ठीक है, और 16 आपको ऑब्वियसली दिख रहा है ये टू टू the power four है। तो 2 का पावर हाईएस्ट और 3 का पावर हाईएस्ट हमको यहीं से पता चल गया, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना है, और ये 24 में भी बस 2 और 3 का ही मल्टीपल होगा, तो ये तो ऑब्वियसली इसका जितना भी फैक्टर्स है वो इसमें ही अकाउंट हो जाएगा। तो यहाँ पे मतलब होगा नाइन इंटू सिक्सटीन अगर हम लोग कर देंगे तो हमारा डायरेक्टली एलसीएम आ जाएगा। अब आप बोलिए कैसे, 9 हम लोग इसलिए कंसिडर किए क्योंकि 3 का हाईएस्ट पावर है, और 16 हमने इसलिए कंसिडर किया क्योंकि वो 2 का हाईएस्ट पावर है। बाकी जितना भी इसके साथ नंबर्स लिया हुआ है उसमें ये सब इंक्लूडेड होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे हो गया मतलब 144। तो आपने देखा कि प्रैक्टिकली जो है हम एलसीएम ऐसे फाइंड कर सकते हैं। ऐसे तो आप बेसिक से जाइए, प्राइम फैक्टराइजेशन से बनाइए तो आप बना सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है उसमें। अब हम लोग देखते हैं आगे। अब हमारा आ गया क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए, मैंने कहा कि एलसीएम जो है वो हमने पहले भी पढ़ चुके थे हम लोग। अब यहाँ पर क्या है कि हम लोग को क्वेश्चंस बनाना है, क्वेश्चंस एग्जैक्टली जो कि एलसीएम से रिलेटेड आते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन है, the greatest of 4 digit number which is divisible by 15, 25, 40 and 75। तो देखिए, जब भी आपका डिविजिबिलिटी का क्वेश्चन आता है ऐसा, ठीक है, अभी हमने देखा कि इनका जो फर्स्ट कॉमन मल्टीपल होगा, ठीक है, वो इनका क्या होगा, एलसीएम होगा। उसके बाद इनके जितने भी कॉमन मल्टीपल्स होंगे वो सिंपली क्या होंगे, एलसीएम के जो है मल्टीपल्स होंगे, मतलब एलसीएम इंटू वन, एलसीएम इंटू टू और जितना एलसीएम इंटू एन कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि the greatest number of 4 digit which is divisible by 15, 25, 40 and 75, ठीक है। तो जो भी नंबर ग्रेटेस्ट 4 डिजिट होगा वो अगर इनसे डिविजिबल है तो इनके एलसीएम से भी डिविजिबल होगा। ये तो बहुत बेसिक चीज़ है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इनका एलसीएम निकाल देते हैं, और एलसीएम हम लोग किससे निकालेंगे, प्रैक्टिकल मेथड से, मीन्स 25, 40 एंड 75। बताइए हमको कौन बताने वाला है इसका एलसीएम। इसका एलसीएम जो हो जाएगा 5 का हाईएस्ट पावर हमने देख लिया है 25, 2 जो है हमने देख लिया है, 2 का हाईएस्ट पावर जो है 8 है यहाँ पर, और 3 कितना होगा बताइए आपका, 3 का हाईएस्ट पावर कितना है, बस 3 है।
क्यों? क्योंकि 75 भी 25 इंटू थ्री होता है और 15 भी जो है वो ही होता है। तो आप इसको क्या करेंगे, हम लोग सीधा इसको ये करते हैं तो हमारा आ जाता है ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव एंड सेवेंटी फाइव एट फाइव ज़ा फोर्टी फोर सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, ये हो गया सिक्स हंड्रेड। ठीक है, तो हमारा जो एलसीएम आ गया दैट इज़ सिक्स हंड्रेड। अब देखिए सिक्स हंड्रेड से जो highest four digit number divisible होगा वो क्या होगा बताइए। सिंपल सा बात है, हाईएस्ट जो होता है आपका वो होता है सिक्स के मल्टीपल में क्या आता है बताइए। हम लोग ऐसे भी देख के बता सकते हैं दैट इज़ नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, क्योंकि नाइन्टी सिक्स हंड्रेड में अगर हम लोग सिक्स ऐड करेंगे तो ये फाइव डिजिट बन जाएगा। तो हमारा जो हाईएस्ट नंबर हुआ that is divisible by six hundred is ninety six hundred. ठीक है, यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए, आप ऑप्शन से भी देखकर इसको बना सकते थे। ठीक है, तो हमारा यहाँ पर कंसेप्ट ये है कि जो भी हाईएस्ट नंबर आपको निकालने आएगा, अगर कुछ नंबर से डिविजिबिलिटी का बात आएगा तो सबसे पहले उनका एलसीएम निकाल लीजिए, क्योंकि वो जो नंबर डिविजिबल का बात कर रहे हैं वो उसके एलसीएम से डिविजिबल होगा और वो जो है वो एलसीएम का ही मल्टीपल होगा। ठीक है, हम लोग बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर है the least multiple of seven which leaves a remainder of four when divided by six nine fifteen and eighteen. देखिए इस तरह का क्वेश्चन बहुत ही ये स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। ठीक है, तो इस तरह का क्वेश्चन का क्या बात होता है, जब आपको क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि जैसे यहाँ पर आपका क्वेश्चन है कि लीस्ट मल्टीपल ऑफ सेवन, इसको पहले रहने देते हैं, leaves a remainder of four when divided by six nine fifteen and eighteen. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पे एक नंबर एन है। ठीक है, इसको अगर हम लोग डिवाइड करते हैं एक्स वाई जेड से, ओके, एक्स वाई जेड से तो हम लोग डिवाइड करते हैं और इसका रिमाइंडर आता है आर। ठीक है, अगर एन को एक्स से डिवाइड करते हैं तो भी रिमाइंडर आर आता है, वाई से करते हैं तो भी आता है, जेड से करते हैं तो भी आर ही आता है। तो इस तरह के नंबर को, ठीक है, इस तरह के नंबर को हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं कैसे, n can will be equal to LCM of X Y Z plus R. ठीक है, आप समझ रहे हैं, मतलब एन को, एन अगर ऐसा नंबर है जिसको हम लोग एक्स से डिवाइड करते हैं, वाई से डिवाइड करते हैं, जेड से डिवाइड करते हैं, तो मेरा रिमाइंडर आर आता है। ठीक है, तो हम लोग जो है एन को लिख सकते हैं n will be equal to LCM of ये जो एक्स वाई जेड है प्लस आर. इसका ये देखिए, प्रैक्टिकली भी आप सोच सकते हैं कि जो भी नंबर एक्स वाई जेड से जो डिवाइड होने पर सेम रिमाइंडर दे रहा है, ठीक है, तो वो एलसीएम से भी उसके डिवाइड होने पर सेम रिमाइंडर देगा। ठीक है, सेम रिमाइंडर देगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि उसके एलसीएम को मल्टीप्लाई करेंगे, एलसीएम, और यहाँ पर आपका जो है सॉरी ये एलसीएम इंटू एन हो जाएगा, क्योंकि एलसीएम, एलसीएम प्लस आर जो है ज़रूरी नहीं हो, एलसीएम के मल्टीपल्स में भी हो सकता है। ठीक है, एलसीएम के मल्टीपल्स में भी जो है आपका वो नंबर हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका फाइनली हो गया n is equal to LCM of X Y Z. N जो है कंफ्यूजिंग लग रहा है तो इसको के मान लेते हैं, के प्लस आर.
ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन बनाते हैं। अब आप क्वेश्चन से क्लैरिटी आ जाएगा। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है, the least multiple of seven. चलिए यहाँ पे ये वाला को पार्ट को छोड़िए, पहले ये देखिए कि which leaves a remainder of four when divided by six nine fifty. एक नंबर है एन, ठीक है, जो कि रिमाइंडर फोर लीव करता है अगर डिवाइड करते हैं उसको six nine fifteen and eighteen से। तो सबसे पहले हम लोग six nine fifteen and eight, तो एन जो है वो यह क्या हो जाएगा, LCM of six nine fifteen eighteen का इंटू इंटू के प्लस फोर। ठीक है, अभी तक अभी हमने जस्ट देखा। तो यहाँ पर अब बताइए LCM of six nine fifteen and eighteen कितना होगा। तो यहाँ पे आपका टू जो है वन है और फाइव वन है, तो यहाँ पर सिर्फ लिख लेंगे nine into five into two. किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो आपका कितना हो गया, आपका एलसीएम है आपका <clears throat> नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, ये हो गया आपका नाइन्टी। तो एलसीएम आ गया आपका नाइन्टी। ठीक है, तो हमारा जो नंबर आ गया वो हो गया नाइन्टी के प्लस फोर। ठीक है, ये आपका आ गया एन। अब ये क्या है कि ये बोल रहा है लीस्ट मल्टीपल ऑफ सेवन, मतलब ये जो नंबर है ये सेवन का मल्टीपल है। सेवन का मल्टीपल मतलब सेवन से डिविजिबल है। ठीक है, तो नाइन्टी के प्लस फोर को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं सेवन से तो हमारा रिमाइंडर जो है वो आ जाता है ज़ीरो। ठीक है, रिमाइंडर ज़ीरो आया था क्योंकि ये डिविजिबल है। तो बताइए के का क्या वैल्यू पुट करेंगे कि ये सेवन से डिविजिबल हो जाए और ये लीस्ट भी हो। तो अगर हम k is equal to one put करते हैं, ठीक है, तो k is equal to one put करते हैं तो नंबर क्या बन जाएगा, ninety plus four divided by seven, तो नाइन हो जाएगा नाइन्टी फोर डिवाइडेड बाई सेवन। और हम लोग ये जो है नंबर आपको दिख रहा है कि ये डिविजिबल नहीं है, तो यानी मेरा k इक्वल टू वन जो है वो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, हम लोग नेक्स्ट क्या देखेंगे, दूसरा नंबर। तो दूसरा हम लोग नंबर देखते हैं, क्या लिख सकते हैं बताइए। नाइन्टी को हम लोग अगर टू से करते हैं तो वो आ जाएगा आपका वन एटी फोर। तो वन एटी फोर जो है आपका अगर उसको करते हैं वन एटी फोर तो डिविजिबल नहीं है सेवन से। तो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन। इसको हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देते हैं, क्योंकि के का वैल्यू जो है आप आप पुट करते जाइएगा तो आपका हो सकता है समय ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा। तो हम लोग इसको लॉजिकली सॉल्व करते हैं। देखिए नाइन्टी के प्लस फोर है, तो यहाँ पर हम लोग नाइन्टी के को कैसे लिखते हैं, सेवन के मल्टीपल में पहले तोड़ देते हैं। ठीक है, तो बताइए सेवन से नियरेस्ट मल्टीपल क्या है उसका, एटी फोर है। Eighty four k plus six k plus four divided by seven, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं है। एटी फोर के जो है वो डिविजिबल है सेवन से, तो हमारा बचा क्या सिक्स के प्लस फोर, तो सिक्स के प्लस फोर को भी डिविजिबल होना पड़ेगा सेवन से। तो बताइए अब के का वैल्यू पुट करिए, अब आपके लिए ईजी होगा। तो के वन पुट करते हैं तो आ जाएगा टेन, जो कि नहीं है। के टू पुट करते हैं तो आ जाएगा आपका के सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर तो सिक्सटीन हो जाएगा, नहीं आएगा। सिक्स थ्री ज़ा एटीन प्लस फोर ट्वेंटी टू नहीं होगा आपका। सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, हाँ ट्वेंटी फोर करते हैं प्लस फोर तो ट्वेंटी एट डिविजिबल होएगा, तो के का वैल्यू आ गया फोर।
तो जब k का वैल्यू आ गया फोर, मेरा नंबर था ये आपका, मतलब तो आपका फाइनल नंबर कितना हो जाएगा बताइए, n will be equal to ninety into four तो हो जाएगा थ्री सिक्सटी और प्लस फोर तो हो जाएगा थ्री सिक्सटी फोर। तो हमारा सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन डी। किसी को भी इसमें परेशानी नहीं होना चाहिए। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन है the least number which when divided by five six seven eight leaves a remainder three. Again same type of question है, but when divided by nine leaves no remainder. ठीक है, तो ये नंबर एन है, इसको डिवाइड करते हैं तो फाइव सिक्स सेवन एट से तो थ्री रिमाइंडर होता है, तो इसका फॉर्म क्या हो जाएगा, LCM of five six seven eight into k plus three. ठीक है, बताइए फाइव सिक्स सेवन एट का एलसीएम क्या हो जाएगा, एट तो होगा ही, बचा थ्री, बचा फाइव, बचा सेवन। अब आपको इस तरह से एलसीएम निकालने आ जाना चाहिए। ठीक है, तो आपका आ गया सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और हो गया फाइव एट ज़ा फोर्टी, तो आपका आ गया एट फोर्टी एलसीएम। किसी को भी यहाँ तक परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो हमारा नंबर हो गया eight forty k plus three divided by nine और इसका रिमाइंडर ज़ीरो आना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए फिर से वैसा ही है, के का वैल्यू पुट करते जाएंगे और निकालते जाएंगे, पर वो थोड़ा जो है मतलब हो जाएगा कैलकुलेशन इंटेंसिव। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको ब्रेक कर देते हैं। एट फोर्टी देखिए, एट फोर्टी का नियरेस्ट मल्टीपल जो नाइन से डिविजिबल है वो क्या है जल्दी से बताइए। नाइन एट ज़ा होता है, नाइन नाइन ज़ा एटी वन होता है, एटी वन अगर हम लोग करते हैं तो एटी वन, एटी वन थर्टी और नाइन नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो हम लिख सकते हैं कि हमारा आता है एट थर्टी सेवन। ठीक है, एट थर्टी सेवन के जो है वो आपका डिविजिबल है नाइन से, तो बचा आपका कितना three k plus three divided by nine, तो ये तो हो गया डिविजिबल। अब बचा three k plus three divided by nine, तो हम लोग लिख सकते हैं थ्री और k plus one divided by nine, इसका रिमाइंडर जो है वो ज़ीरो आना चाहिए। तो देखिए के प्लस वन का क्या वैल्यू होगा जो कि ये डिविजिबल हो जाए नाइन से, तो बाहर तो थ्री है, तो के प्लस वन को भी क्या होना पड़ेगा, थ्री होना पड़ेगा, तो के का वैल्यू कितना हो जाएगा टू। ठीक है, के का वैल्यू आ गया टू। जब के का वैल्यू टू आ गया तो आपका नंबर क्या है, नंबर है आपका एट फोर्टी के प्लस थ्री, तो आपका कितना है बताइए, कितना हो जाएगा एट फोर्टी, टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो eight one six eight zero plus three, तो आपका आ गया वन सिक्स एट थ्री, तो हमारा सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन बी। देखा आपने कितना ईजी है ये, बस आपको एक बार कंसेप्ट पता चल गया तो ये इस तरह का क्वेश्चन आप इजीली बना सकते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं। The greatest number of four digit which when divided by twelve sixteen and twenty four leaves remainder two six and fourteen. अब देखिए ये जो है ये सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन है।
सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या है, अभी तक हमने देखा था कि नंबर जब डिवाइड कर रहा था किसी नंबर को तो सेम रिमाइंडर दे रहा था, पर यहाँ पर देखिए रिमाइंडर जो है वो अलग है, ठीक है, रिमाइंडर जो है वो आपका अलग है। तो इस तरह का जब क्वेश्चन रहेगा तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पे आपका डिविजर्स क्या है, ट्वेल्व, सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर। रिमाइंडर क्या आ रहे हैं, six, sorry two, two, six और फोर्टीन, ठीक है। ये डिविजर्स हैं, ये रिमाइंडर्स हैं, ठीक है। तो आप एक बात ध्यान दीजिए कि हमने जब रिमाइंडर का कंसेप्ट पढ़ा था तो वहाँ पे हमने देखा था नेगेटिव रिमाइंडर का कंसेप्ट देखा था, बहुत अच्छे से देखा था। तो जब आपका रिमाइंडर टू आ रहा है और आपका डिवीज़र ट्वेल्व है तो हम लोग नेगेटिव रिमाइंडर कैसे निकालते थे, सिर्फ क्या करना था, डिवीज़र में रिमाइंडर को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा टेन, ये भी हो जाएगा टेन और ये भी हो जाएगा टेन। तो आप देख रहे हैं कि तीनों का नेगेटिव रिमाइंडर जो है वो कॉमन है, ठीक है। तो इस तरह के नंबर को हम लोग को जब क्वेश्चन आएगा तो इस तरह का नंबर जैसे एन वहाँ हम लोग ले रहे थे LCM of X Y Z plus remainder, यहाँ पर ले लेंगे LCM of X Y Z into K minus जो आ रहा है आपका नेगेटिव रिमाइंडर जो भी आ रहा है आपका, जैसे यहाँ पर टेन आ रहा है तो यहाँ माइनस टेन लिख देंगे, ठीक है। तो इस फॉर्मेट में भी आपका नंबर आ सकता है, ठीक है। एक टाइप हमने देखा, ये दूसरा टाइप है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हम लोग लेते हैं ट्वेल्व, तो एन हमारा क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए, ट्वेल्व सिक्सटीन एंड ट्वेंटी फोर का एलसीएम अभी हमने निकाला था तो होता है one forty four, one forty four K minus ten, तो आपका नंबर जो है वो ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको यहाँ पर निकालना है एन का, अब आपको ऑप्शन से एलिमिनेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नाइन, जैसे अगर इसमें क्या है कि नंबर का फॉर्मेट ये है, ठीक है, means one forty four K minus ten is equal to इन सब, इन सारे ऑप्शंस को हम लोग पुट करते हैं, ठीक है। तो इन सब ऑप्शंस में अगर हम लोग टेन ऐड कर दें और ऐड कर दें और देखें कि कौन जो है इसमें से वन फोर्टी फोर से डिविजिबल है, तो वही हमारा, वही हमारा के का वैल्यू दे देगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं, बताइए कौन सा डिविजिबल है, ठीक है। तो नाइन नाइन सेवन फोर को में अगर हम टेन ऐड करते हैं तो हमारा आ जाएगा नाइन नाइन एट फोर। ये बताइए डिविजिबल है वन फोर्टी फोर से, जल्दी से बताइए। ये जो है आपका डिविजिबल हो सकता है, अभी हम लोग इसको अलग रखते हैं, ठीक है। वैसे देखिए नाइन नाइन सेवन ज़ीरो तो उसका आ गया नाइन नाइन एट ज़ीरो, इसको भी हम लोग को चेक करना होगा वन फोर्टी फोर से, ठीक है। नाइन एट ज़ीरो सेवन तो बिल्कुल ही नहीं होगा आपका, तो वो आपका गलत हो गया। और नाइन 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 एट भी नहीं हुआ क्योंकि वो फिर जो है वो फाइव डिजिट बन जाएगा, ठीक है। तो हमारा दो ही ऑप्शन बचा है, इसी में से हमको चेक करना है। अब देखिए आपको दिमाग लगाना पड़ेगा यहाँ पे। अब आपका जो नंबर है वन फोर्टी फोर से डिविजिबिलिटी का चेक कर रहे हैं, तो जब कोई नंबर वन फोर्टी फोर से डिविजिबल होगा तो वो ट्वेल्व से भी डिविजिबल होगा, और ट्वेल्व से डिविजिबल होगा तो थ्री से भी डिविजिबल होगा। थ्री से जब डिविजिबल होगा तो क्या होगा, उसका फॉर्मूला क्या होता था कि the sum of digit must be equal to डिविजिबल बाई थ्री। तो यहाँ पर आप सम करिए कि इसमें देखिए थ्री, जैसे यहाँ करें nine nine eighteen, eighteen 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 कितना होता है twenty six and twenty six plus four thirty, तो ये तो डिविजिबल आ रहा है, तो ये जो है वन फोर्टी फोर से भी डिविजिबल होगा। नाइन नाइन एट जीरो इसमें करिए, देखिए nine nine eighteen, eighteen plus twenty six, तो ये डिविजिबल नहीं होगा, तो हमारा ऑप्शन क्या बचा नाइन नाइन एट फोर, ठीक है। तो हमारा जो सही ऑप्शन हो गया, मतलब जो नंबर आएगा मेरा आ जाएगा वो आ जाएगा नाइन नाइन सेवन फोर, ठीक है। तो हमारा सही हो गया ऑप्शन ए। तो इस तरह से आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। अभी हमने डिविजिबिलिटी पढ़ लिया था, ठीक है। तो जब आपको देखना है कि 144 से डिविजिबिलिटी हम लोग निकाल रहे हैं, तो आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि जब वो टू से ट्वेल्व से डिविजिबल होगा और ट्वेल्व से डिविजिबल है तो मतलब वो टू और थ्री से डिविजिबल होगा, मीन्स फोर। तो इस तरह से आपको सोचना पड़ेगा। हम लोग देखते हैं आगे। Find the least multiple of 23 which when divided by 18, 21 and 24 leaves remainder 7, 10 and 13 respectively. उसी तरह का क्वेश्चन है। यहाँ डिविजर्स देखिए क्या है, 18, 21, 24, रिमाइंडर क्या है 7, 10 और 13। सबके केस में देखिए कितना नेगेटिव रिमाइंडर आ रहा है, 11 आ रहा है, देख रहे हैं आप। तो ये कॉमन हो गया। तो ये सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन है। तो इस तरह का क्वेश्चन में एन जो होता था वो क्या होता था, एलसीएम ऑफ 18, 21 एंड 24। जल्दी से बताइए क्या होगा। पहले तो एलसीएम निकाल लेते हैं। तो एलसीएम कितना हो जाएगा, nine into seven into eight, nine into seven into eight, ठीक है। तो आपका आ गया सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स और नाइन सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, फाइव नाइन फाइव ज़ा फोर्टी, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव हो गया फाइव ज़ीरो फोर। तो ये आ गया आपका फाइव ज़ीरो फोर के प्लस, प्लस नहीं सॉरी, यहाँ पे माइनस लेते हैं तो माइनस इलेवन, ये आपका नंबर हो गया। और आपको इसे चेक करना है डिविजिबिलिटी ट्वेंटी थ्री से, क्योंकि ये मल्टीपल है ट्वेंटी थ्री का, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए फाइव ज़ीरो फोर के माइनस इलेवन को ट्वेंटी थ्री से डिविजिबल बनाना है, तो फिर हमको वही है कि के का वैल्यू पुट करना पड़ेगा बहुत सारा। तो हम लोग क्या करते हैं कि जो है ऐसे आप यहाँ पर अगर ऑप्शन से भी एलिमिनेट करना चाहें तो कर पाए। देखिए आप यहाँ पर जो है के का नियरेस्ट वैल्यू हमको लग रहा है कि सिक्स के आसपास होगा, क्योंकि यहाँ फाइव ज़ीरो फोर है और सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ही थ्री थाउजेंड में जाएगा। तो हम लोग के का वैल्यू सिक्स पुट कर देते हैं पहले। तो के का वैल्यू सिक्स पुट करते हैं तो फाइव ज़ीरो फोर कितना आता है बताइए, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, ये टू हो गया और सिक्स आ थर्टी, तो three zero twenty three zero two four हो गया। इसमें हम लोग माइनस करते हैं इलेवन तो आ जाएगा थ्री ज़ीरो वन थ्री, ठीक है। तो थ्री ज़ीरो वन थ्री आपको ट्वेंटी थ्री से अगर डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री वन ज़ा ट्वेंटी थ्री, बचा आपका सेवेंटी वन। सेवेंटी वन को अगर हम लोग करना होगा थ्री से, हाँ तो ये आ जाएगा आपका, ये डिविजिबल है ट्वेंटी थ्री से, तो हमारा जो नंबर हो गया वो हो गया थ्री ज़ीरो वन थ्री, ठीक है। तो हमारा सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन बी। तो आप यहाँ पर ऑप्शन देखकर भी एलिमिनेट कर सकते थे। ऐसे आपको अगर करना था तो फिर आप फाइव ज़ीरो फोर के का नियरेस्ट मल्टीपल को ट्वेंटी थ्री से डिविजिबल करिए और जो और जो रेस्ट के बचेगा उसमें फिर हम लोग के का वैल्यू पुट करेंगे, जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में किया था, ठीक है। हम लोग देखते हैं नेक्स्ट।
ये देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एप्लीकेशन ऑफ एलसीएम है। अभी हमने ऐसा अभी आपको क्वेश्चंस टेस्ट सीरीज़ में भी आएगा, हम लोग के टेस्ट सीरीज़ में भी आएगा, ऐसे आपने बनाया भी होगा, जहाँ पे क्वेश्चंस आपका आता है बेल्स वाला कि एक बेल या एक क्लॉक जो है वो इतने मिनट के बाद रिंग करता है, दूसरा क्लॉक इतने मिनट के बाद करता है, तीसरा इतने मिनट के बाद करता है, तो वो साथ में कब रिंग करेंगे। इस तरह का क्वेश्चंस बहुत एलसीएम का एप्लीकेशन के बेस्ड होता है। तो यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन लिया है, ये भी सर्कुलर ट्रैक का क्वेश्चन है, ये भी आपने स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम में किया था, ये भी बिल्कुल जो है एप्लीकेशन ऑफ एलसीएम है। देखिए कैसे, यहाँ पर रेसर है ए एंड बी और ये 180 मीटर का ट्रैक है, circular track from same point, और ये सेम पॉइंट से स्टार्ट करते हैं तो ए और बी यहाँ पर है, ठीक है, and moves in the direction, same direction दोनों जा रहे हैं, और विथ रिस्पेक्ट वेलोसिटी ले आ रहे हैं थ्री मीटर पर सेकेंड और फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो find the time of first meeting at the starting point, तो ये स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट करें तो इस पर वो पहली बार कब मिलेंगे, ठीक है। तो हमने इस तरह का क्वेश्चन बहुत सॉल्व किया था। तो सबसे पहले हम लोग को क्या निकालना पड़ेगा कि ए जो है वो स्टार्टिंग पॉइंट पे कितने कितने टाइम पे रहता है। तो ए जो है बताइए एक लैप कवर करके आएगा तभी वहाँ पर रहेगा स्टार्टिंग पॉइंट पे। तो ए जो है पहली बार कब आएगा, वन एट्टी बाई थ्री, तो रहेगा सिक्सटी सेकेंड्स पे। दूसरी बार कितना होगा, इसी का मल्टीपल होगा वन ट्वेंटी, फिर वन एट्टी एंड ऑनवर्ड्स। वैसे ही हमारा जो बी है वो कितना हो जाएगा वन एट्टी बाई फाइव, तो ये आ जाएगा आपका कितना बताइए, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन थर्टी, मतलब थर्टी सिक्स सेकेंड्स, ठीक है, थर्टी सिक्स सेकेंड्स। उसके बाद ये हो जाएगा सेवेंटी टू ऑन ऑनवर्ड्स। तो हम लोग को क्या करना है, हम लोग को निकालना है सिक्सटी और थर्टी सिक्स का एलसीएम, क्योंकि यही जो है ये टाइम्स का जो है, यही टाइम का जो मल्टीपल्स जो होगा वही उसी पर इन लोग स्टार्टिंग पॉइंट पर होंगे। तो पहला जो मतलब इनका कॉमन मल्टीपल जो होगा वही एक कॉमन टाइम होगा जिस समय दोनों जो है स्टार्टिंग पॉइंट पर रहेंगे, ठीक है। तो हम बताइए सिक्सटी और थर्टी सिक्स का एलसीएम क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि सिक्सटी को जो है हम लोग लिख सकते हैं फिफ्टीन इंटू फोर और थर्टी सिक्स को लिख सकते हैं नाइन इंटू फोर, ठीक है। तो आपका फो, फोर तो बाहर आ गया, ये तो आपका होगा फोर टू का, नाइन का जो थ्री का जो पावर होगा वो नाइन होगा और फाइव का जो पावर है वो फाइव रहेगा, ठीक है। तो हमारा हम लोग कह सकते हैं आपका हो जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और ये हो जाएगा वन एट्टी सेकेंड्स, ठीक है। तो हमारा वन एट्टी सेकेंड्स पे जो है ये दोनों हैं यहाँ पर रहेंगे। ये हुआ आपका एप्लीकेशन ऑफ एलसीएम, ठीक है। तो इस तरह का बहुत सारा क्वेश्चंस होगा जहाँ पे आपको एलसीएम का कंसेप्ट अप्लाई करना पड़ेगा, तो वहाँ पर आप अप्लाई करिए। और अब आप समझ गए हैं उस तरह का क्वेश्चंस जो आपको आता है एलसीएम का जो हमने सॉल्व किया, उस तरह का भी क्वेश्चंस अगर आपको आता है तो उसको आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब देखिए हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जो है एचसीएफ का कंसेप्ट देखेंगे, उसके बाद हम लोग H C F plus S L C M से जो कंबाइंड क्वेश्चंस आता है उसको देखेंगे, ठीक है। तब तक आप जो है numbersystem का क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहिए, हर तरह का क्वेश्चंस देखते रहिए, क्योंकि जितना क्वेश्चंस आप देखिएगा उतना ही अच्छा आपके लिए एग्जाम में होगा, ठीक है। तो ऐसे भी कहा जाता है कि the more you bleed in practice the less you know, अगर ऐसा बोला जाता है कि the more you The more the more you sweat in practice the less you bleed in the battle. Okay, तो ये सेइंग है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेइंग है। तो इसी तरह से है कि आप जितना क्वांट प्रैक्टिस करके जाएंगे उतना ही अच्छा होगा आपके लिए एग्ज़ाम में, क्योंकि आप ऑलमोस्ट सब क्वेश्चन देख के जाएंगे तो आप बहुत टाइम सेव भी कर पाएंगे, नर्वस भी नहीं होंगे और अच्छा स्कोर कर लेंगे CSAT में। ठीक है, तो अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, उसमें हम लोग देखेंगे HCF। Okay, thank you.